नमस्कार मित्रों, rajasthan bhugol की सीरीज में फिर से आपका स्वागत है। अपने पिछले वीडियो में अपवाह तंत्र की जो अन्य महत्वपूर्ण नदियाँ थी उनके उद्गम स्थल के बारे में अध्ययन कर लिया था। नेक्स्ट अपना टॉपिक है राजस्थान की झीलें। राजस्थान की झीलें पानी की प्रकृति के आधार पर राजस्थान की जो झीलें हैं उन्हें दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला खारे पानी की झीलें, दूसरा मीठे पानी की झीलें। खारे पानी की झीलों का कारण है टेथिस सागर के अवशेष होना। मीठे पानी की झीलों का कारण है वर्षा, ताज़े पानी पर निर्मित होना। खारे पानी की झीलों का अध्ययन करते हैं अपन। पहली झील है सांभर झील। ये जयपुर ग्रामीण में इसकी स्थिति है, जयपुर ग्रामीण जिले में स्थित है। निर्माण वासुदेव चौहान द्वारा करवाया गया। इसका जो उल्लेख है वो बिजोलिया शिलालेख में मिलता है। सांभर राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील व भारत की तीसरे नंबर की खारे पानी की झील है। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का जो कि ओडिशा में स्थित है। पुलिकट जो कि आंध्र प्रदेश व तेलंगाना की सीमा पर स्थित है। नमक उत्पादन की दृष्टि से संसार सांभर देश की सांभर झील है वो देश की सबसे बड़ी झील है। 8.7% नमक यहाँ से 8% नमक देश का उत्पादित होता है, राजस्थान का 80%। यहाँ सांभर साल्ट्स लिमिटेड स्थापित की गई है जिसका राज्य और केंद्र का अनुपात राजस्थान का 40% और भारत सरकार का 60% है। इसमें 1990 में रामसर साइट में शामिल की गई। ये राज्य की दूसरी ऐसी है जो स्थान है या ऐसा स्थल है जिसे रामसर साइट में शामिल किया गया। क्यार, तो क्यार किसे कहते हैं? सांभर झील में प्राप्त नमक, सांभर झील से प्राप्त नमक को क्यार कहा जाता है और ये जो तकनीक है वो क्यारी कहलाती है। नेक्स्ट अपनी झील आ जाती है पंचपदरा। ये बालोतरा में स्थित है, पहले बाड़मेर में थी। पंचपदरा राजस्थान में सर्वाधिक खारा व सर्वश्रेष्ठ नमक पंचपदरा से उत्पादित होता है क्योंकि इसमें एन ए सी एल की मात्रा 98% पाई जाती है। तो सर्वाधिक जो सर्वश्रेष्ठ नमक है वो पंचपदरा से ही उत्पादित होता है। खारवाल, पंचपदरा से नमक उत्पादित करने वाली जो जाति है वो खारवाल जाति है। मोरली झाड़ी, इसकी टहनियों पत्तों का उपयोग पंचपदरा में नमक उत्पादन यानी स्फटिक बनाने में किया जाता है।
नेक्स्ट अपनी खारे पानी की जो झील है तीसरी, वो आ जाती है डीडवाना। तो ये डीडवाना कुचामन जिले में स्थित है। सबसे घटिया किस्म का नमक उत्पादित होता है डीडवाना में, क्योंकि यहाँ NaCl के स्थान पर Na2SO4 पाया जाता है। Na2SO4 का उपयोग चमड़ा साफ करने में, कागज़ गलाने में, कांच उद्योग में होता है। यहाँ डीडवाना में राजस्थान राज्य केमिकल वर्क्स का रासायनिक कारखाना इसी झील के किनारे स्थित है। नेक्स्ट जो अन्य खारे पानी की झीलें हैं, फलोदी झील फलोदी में स्थित है, लूणकरणसर लूणकरणसर बीकानेर में स्थित है, कुचामन डीडवाना कुचामन में स्थित है, तालछापर चूरू में स्थित है, डेगाना नागौर में स्थित है, कावोद इंपॉर्टेंट है भाई, कावोद जैसलमेर में स्थित है, केछोर और रेवासा ये भी इंपॉर्टेंट है, ये सीकर में स्थित है। ये अपनी खारे पानी की झीलें हो गई। नेक्स्ट मीठे पानी की जो झीलें हैं वो देखेंगे अपन कल नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू. सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें।